mashroom chilli, मशरूम मटर और कढ़ाई मशरूम, ये तो आपने बहुत खाई होगी, पर मैं आज आपके साथ मशरूम की एकदम डिफरेंट और एकदम यूनिक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो एकदम फ्रेश मशरूम अभी मार्केट में है। तो यहाँ मैंने 250 ग्राम मशरूम ले लिया है। इसको हम पानी में डालेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा खाने का सोडा और साथ में थोड़ा सा नमक। क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारी गंदगी होती है तो इन चीज़ों से ये बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ हो जाते हैं। तो इनको अच्छे से रगड़ कर वॉश कर लेना है। तो ये देखिए पानी का सोडा और नमक में वॉश करने के बाद इसको पाँच छः पानी साफ़ पानी से हमें फिर से धोना है। तो ये देखिए मैंने इसका, इसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। यहाँ पर चार पाँच पानी इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है ताकि जो सोडा और नमक है वो हट जाए। और यहाँ हम मशरूम ले लेंगे, इसके डंठल और इसके कप को हमें अलग कर लेना है। तो यहाँ देखिए बस इस तरह से आप ट्विस्ट करेंगे, ये ईज़िली निकल आते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पर सारे कप्स और इसकी जो स्टेम है उसको अलग कर लिया है। स्टेम में आप देखेंगे कि जो नीचे वाला पोर्शन है कभी-कभी ब्लैक हो जाता है, तो उसको हमें हटा देना है। तो स्टेम के नीचे और ऊपर की तरफ जो भी ब्लैक पार्ट्स थे उसको मैंने हटा दिया है और ये स्टेम हमारा रेडी हो गया है। तो पानी में इसको मशरूम को बहुत ज़्यादा सोक नहीं करना होता है, बस इसको तुरंत वॉश करके निकाल लेना होता है। और ये देखिए स्टेम्स को हमें एकदम फाइन काट लेना है। तो कप्स को मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, जितने भी स्टेम्स थे उसको फाइन काट लिया है। और यहाँ पर एक पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, उसी के साथ डालेंगे थोड़ा सा बटर और थोड़ी सी हमें इसमें डालनी है garlic. तो ये देखिए एक चम्मच के लगभग मैंने garlic ले लिया है, लहसुन। इसको बारीक बारीक चॉप कर लेना है और garlic को हल्का सा बिल्कुल सौते करना है, मुश्किल से एक मिनट। कलर नहीं बदलना चाहिए। गैस की फ्लेम को अभी मैंने लो रखा है, अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और उसके बाद एकदम हाई फ्लेम पे ये जो मशरूम के स्टेम्स हमने काट के रखे हैं वो सारा का सारा इसमें डाल देंगे और इसको हमें सौते कर लेना है। हल्का सा सौते करेंगे, हाई फ्लेम पर करेंगे तो इसमें जो पानी था वो जल्दी रिड्यूस हो जाएगा। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, साथ में डालेंगे थोड़ा सा नमक और एक बार और इसको हम एक दो मिनट के लिए सौते कर लेंगे। तो यहाँ देखिए तीन चार मिनट में ये रेडी हो जाते हैं। ये इसका सारा पानी जो है वो सूख गया है स्टेम का। और इसमें अब हम डाल देंगे शेज़वान सॉस। तो यहाँ पर मैंने मार्केट वाला ही शेज़वान सॉस यूज़ किया है और दो चम्मच के लगभग मैंने इसको इसमें डाला है। एक बार इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसको हम ठंडा होने देंगे। और अब यहाँ एक बोल में मैंने ले लिए हैं प्रोसेस चीज़। तो प्रोसेस चीज़ दो क्यूब्स मैंने लिए थे, इसको मैंने एकदम बारीक बारीक छोटा छोटा काट लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं। और ये जो हमने स्टेम्स को भुन कर रखा था वो सारे मशरूम की स्टेम्स को हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर ये हम फिलिंग बना रहे हैं, इसको हम डाल देंगे। तो गरम गरम ना डालें वरना चीज़ क्या होगा वो मेल्ट हो जाएगी। तो जब ये ठंडे हो जाएँ तभी आप इनको डालें। और ये देखिए इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है।
और अब ये जो मशरूम कप्स की जो कैविटी है उसमें इसको हमें भरना है, मतलब फिलिंग को कैविटी में अच्छी तरह से प्रेस करते हुए दबा दबा कर भर लें ताकि स्टफिंग जो है इसमें एक अच्छी क्वांटिटी में चला जाए। तो इसी तरह से देखिए हम अपने सारे कप्स को रेडी कर लेंगे। तो यहाँ हमने सारे मशरूम के कप्स को फिल करके रख लिया है। इसको अभी हम साइड में रखेंगे और एक मिक्सिंग बोल में हम लेंगे डेढ़ कप सॉरी डेढ़ चम्मच मैदा और डेढ़ चम्मच हमें लेना है कॉर्नफ्लोर। तो दोनों चीज़ें मैंने बराबर क्वांटिटी में ली है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसमें और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, बस मैदा और कॉर्नफ्लोर हमें लेना है और इसको अभी हम साइड में रख देंगे। और अब हम अपने इस कप्स को पेयर करेंगे। तो हमें देखना ये है कि दो जो मशरूम के कप्स हैं वो एक साइज़ के होने चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से मैंने दो सेम कप्स के साइज़ ले लिए हैं और उसके बाद इसको इस तरह से हमने स्टैक कर दिया है टूथपिक से। तो आप इस तरह से पेयर कर लें और इन दोनों को जैसे वीडियो में दिखाया गया है वैसे बिल्कुल टूथपिक की मदद से स्टैक कर लें। तो यहाँ देखिए हमने अपने मशरूम्स को यहाँ पर रेडी कर लिया है। और अब इन मशरूम्स के ऊपर हम मैदे और कॉर्नफ्लोर का ये जो मिक्सचर है उसको हम अच्छी तरह से कोट करेंगे। तो बिल्कुल ड्राई ही इसी तरह से हम इसको कोट करेंगे क्योंकि जो मशरूम में जो मॉइस्चर है वो उससे ये स्टिक हो जाएंगी। तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से कोट कर लिया है और इसको हमें फ्राई करना है। आप चाहें तो ये फ्राइंग वाला पार्ट स्किप भी कर सकते हैं, इसको आप हल्का सा सौते कर सकते हैं ऑयल में, पैन, पैन फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमें इसको डीप फ्राई करना है और इसको आपको तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर बिल्कुल गोल्डन चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए मशरूम्स हमारे जो हैं एकदम अच्छी तरह से गोल्डन कलर के हो गए। इनको निकाल कर अभी हम साइड में रख देंगे और ये जो पैन जिसमें हमने फिलिंग बनाई थी उसी पैन में हम फिर से डालेंगे थोड़ा सा बटर और बटर में थोड़ा सा garlic डालेंगे। लहसुन चॉप की हुई बारीक लहसुन हमने डाली है। इसको हल्का सा बिल्कुल सौते करना है। ध्यान रहे अभी भी इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए, बहुत ज़्यादा garlic को पकाना नहीं है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़े से पत्ते वाले लहसुन और अगर आपके पास पत्ते वाले प्याज हैं तो आप उसको भी डाल सकते हैं। और हल्का सा इनको सौते करना है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे शेज़वान सॉस। तो दो छोटा चम्मच के लगभग हमने यहाँ पे शेज़वान सॉस डाल दिया है। और इसी के साथ हम डालेंगे ये जो मशरूम्स हमने फ्राई करके रखे हैं वो सारा मशरूम्स हम डालेंगे और इसको एक बार हाई फ्लेम पर, तो ये अभी जो भी प्रोसेस मैं कर रही थी वो सारा हाई फ्लेम पर था। हाई फ्लेम पर एक मिनट इसको और अच्छी तरह से कोट करेंगे मशरूम्स को। और यहाँ हमारे चीज़ी garlic mashroom रेडी हो गए हैं फ्रेंड्स। तो एक बार मेरी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगी और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले भूले। बाय बाय।